Nagpur शहर में शातिर साइबर ठगों की वारदातें रुकने का नाम नहीं ले रही है। इस बार उन्होंने आयकर विभाग के एक सेवानिवृत्त अधिकारी को अपना शिकार बनाया। ठगों ने बड़ी चालाकी से आयकर अधिकारी को उनके बैंक अकाउंट की केवाईसी अपडेट करने के बहाने अपने झांसे में लिया। इसी दौरान उन्होंने ऑनलाइन एप्लीकेशन भी डाउनलोड कराई। इसमें उन्होंने बैंक अकाउंट से संबंधित सारी जानकारी भरवा ली। ठगी का पता आयकर अधिकारी को तब लगा जब उनके खाते से चार लाख तैंतीस हजार रुपए निकाल लिए गए।
दरअसल बैंक अधिकारी को साइबर ठगों ने पहले विश्वास में लेकर ऑनलाइन पूरी प्रोसेस कराने की बात कही। उन्होंने अधिकारी को एक एप्लीकेशन डाउनलोड कराई, जिसका ओटीपी लेकर खाते से करीब चार लाख रुपए ट्रांसफर कर लिए। इस मामले में धंतोली पुलिस ने विवेकानंद नगर निवासी राजेश ब्रह्मदास मंडपे की शिकायत पर मामला दर्ज किया है। राजेश आयकर विभाग में कार्यरत थे। कुछ समय पहले उन्होंने वीआरएस ले लिया। विगत 30 अगस्त की शाम राजेश अपने घर में बैठे थे। इसी दौरान साइबर ठग ने उन्हें कॉल कर खुद को ओरिएंट बैंक ऑफ कॉमर्स का कर्मचारी बताया। उन्होंने बैंक खाते की केवाईसी अपडेट करने की बात कही। साथ ही ऐसा न होने पर बैंकिंग सर्विस बाधित करने की चेतावनी दी। राजेश ठगों की बातों में आ गए। उन्होंने ठगों को बैंक खाता क्रमांक, एटीएम कार्ड नंबर और पैन कार्ड की गोपनीय जानकारी दे दी। राजेश की यही भूल उनके लिए खतरनाक साबित हुई। वे ठगी का शिकार हो गए। ठगों ने इस दौरान राजेश से पेटीएम एप्लीकेशन इंस्टॉल भी कराया। इसके बाद राजेश के मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा गया। वेरिफिकेशन के नाम पर आरोपी ने यह ओटीपी भी हासिल कर लिया। इसी की बदौलत खाते से राशि ट्रांसफर कर ली गई।